Asthma या दमा में रोगी को सांस लेने में दिक्कत आती है, यानी छाती में घड़-घड़ की आवाज़ आ सकती है, सीटी जैसी आवाज़ आ सकती है, थोड़ा सा चलने पे भी सांस फूलता है। यानी ये होता क्यों है? क्योंकि एलर्जी के कण जब श्वास नालिकाओं में जाते हैं, फेफड़ों की श्वास नलिकाओं में जाकर ये वहाँ पे ऐंठन या सूजन करते हैं, जिसकी वजह से नालिकाओं में जो स्पेस है, रास्ता है, वो कम हो जाता है, टाइट हो जाता है और श्लेष्मा बनने लगता है, जिसकी वजह से छाती में सीटी जैसी आवाज़ आती है, सांस को रास्ता कम मिलता है, जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत आती है, यानी थोड़ा सा चलने पे भी सांस फूलता है। तो उसके लिए पंप लेने पड़ते हैं, यानी पंप या स्टीरॉयड इनहेलर्स लेने पड़ते हैं, जिससे कि दोबारा ये श्वास नलिकाएं हल्की सी खुलती हैं और सांस थोड़ा ठीक होता है। लेकिन इसका मुख्य कारण जो है वो पुराना नज़ला होता है, यानी पुराना नज़ला में अगर हम इलाज नहीं करवा पाते, हमारा इलाज ठीक नहीं होता, तो ये पुराना नज़ला का जो कफ है गले में गिरता रहता है, ये फेफड़ों में जाके श्वास नालिकाओं में एलर्जी पैदा कर देता है। और श्वास नालिकाएं यानी पाइप्स जहाँ से सांस आता जाता है वो टाइट हो जाती हैं और ये सारे लक्षण होते हैं। पुराना नज़ला को यहीं पे ठीक करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये दमे में कन्वर्ट कर जाता है। More than 80% of the cases जो पुराना नज़ला है या एलर्जिक राइनाइटिस या साइनस बोलते हैं, ये दमे में कन्वर्ट कर जाता है। तो सबसे उत्तम इसका उपाय ये है कि हम नाक में देसी गाय का देसी घी सुबह उठ के डालें, ताकि एलर्जी के कण नाक की झिल्ली के साथ टच ना कर पाएं, वहां से कफ पैदा ना हो और ये कफ फेफड़ों में जाके गले में ना गिरे और गले से आगे फेफड़ों में ना जाए, तो हम दमे से बचे रहेंगे। दमा जो है या Asthma है या एलर्जिक ब्रोंकाइटिस है, ये मार्च अप्रैल के महीने में बहुत ज़्यादा तादाद में होता है, क्योंकि एलर्जी के तब जो फसलों की कटाई वक्त बहुत ज़्यादा वातावरण में मिले होते हैं। दूसरा, जब भी बरसातें होती हैं, यानी जब भी हवा में नमी की मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाती है बरसातों में, तो ये फेफड़ों में डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग, सांस फूलना जैसे दिक्कत बढ़ जाती है, यानी दमा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और तीसरा, जब भी अक्टूबर के महीने में पोल्यूशन बढ़ता है, दिवाली के महीने में, या जब धान की जो कटाई होती है तो तब वो उसको जलाते हैं, तो उससे भी जो पोल्यूशन का लेवल बढ़ जाने से फेफड़ों में जाके वो एलर्जी पैदा करता है और सांस लेने में दिक्कत आती है।